Manoj competitive classes के यूट्यूब चैनल में मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। चलिए दोस्तों, तो हमारा सीरीज चल रहा है भौतिक विज्ञान का। तो ये जो है आपका पांचवा सीरीज है, पांचवा वीडियो है, यानी पांचवा सेट है। तो हमें उम्मीद है कि ये वीडियो जो है आप लोगों को पसंद आ रहा होगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जो है अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, थोड़ा सा हम वेट करके आंसर बताएंगे, आप जो है अपना आंसर बताइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिएगा, इसमें पहला क्वेश्चन है, एक्स किरणें वास्तव में, ऑप्शन है धीमी गति से इलेक्ट्रॉन है, ध्यान दीजिएगा ये तीव्रो हो गया है, तीव्र गति से, ध्यान दीजिएगा ये जो है इसका आंसर जो है तीव्र यहाँ पे होगा, तीव्र जो लिखा हुआ है ये जो है तीव्र गति के इलेक्ट्रॉन है, या फिर जो है विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं, या धीमी गति के न्यूट्रॉन है। वहाँ पे तीव्र लिखा हुआ है, तीव्र गति के इलेक्ट्रॉन। तो अब बताइए इसमें जो है आपका कौन सा आंसर होता है। आप, हमें उम्मीद है कि आप इसका आंसर लगा चुके होंगे। तो चलिए बताते हैं इसका आंसर जो है, यानी एक नंबर क्वेश्चन का जो है सी है, सी विद्युत चुंबकीय तरंगे। यानी कि कहने का मतलब ये हुआ कि एक्स किरणें वास्तव में जो है विद्युत चुंबकीय तरंग है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, ऑटो वाहनों में द्रव चालित ब्रेक किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो चलिए इसका आंसर बताइए आप। चलिए इसका जो है आंसर हम बताते हैं, तो आप इसका आंसर लगा चुके होंगे। तो इसका आंसर जो है यानी ऑटो वाहनों में द्रव चालित ब्रेक किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो इसका आंसर है पास्कल के सिद्धांत पर। किसके सिद्धांत पर? तो पास्कल के सिद्धांत पर इसका आंसर सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, एसी को डीसी में परिवर्तित या परिवर्तन करने की युक्ति है, कौन सा युक्ति है? पहला ऑप्शन में ट्रांसफार्मर, दिष्टकारी या प्रेरण कुंडली या डायनेमो, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर आप लगा चुके होंगे। तो चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं, यानी कि तीन नंबर क्वेश्चन का जो है ऑप्शन बिहार जो है इसका आंसर सही होगा। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, जल के हिमीकरण होने पर इसका ताप क्या होता है? बहुत important Questions है दोस्तों, जल के हिमीकरण होने पर इसका ताप क्या होता है? तो चलिए इसका ताप जो है आप बनाइए, बताइए क्या होता है। जल के हिमीकरण, जल के हिमीकरण के होने पर इसका ताप क्या होता है? तो बताइए। चार नंबर का जो है इसका आंसर जो है, अगर आप बिहार लगाए हैं तो बिल्कुल सही है।
इसका आंसर बिहार होगा, अपरिवर्तित रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रकाश के वेग की तुलना में रेडियो तरंगों का वेग होता है। तो प्रकाश वेग की तुलना में रेडियो रेडियो तरंगों का वेग होता है, तो आप इसका आंसर लगाइए पाँच नंबर का। तो चलिए अगर आप इसका आंसर सी लगाए हैं तो बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, एक ब्लॉटिंग पेपर स्याही कैसे सोखता है? इसका ऑप्शन दिया हुआ है, आप बताइए क्या आंसर इसका होगा। स्याही सुखाकर, केशिकत्व क्रिया द्वारा, ठोसकरण क्रिया द्वारा या बाष्पीकरण द्वारा। तो चलिए अगर छः नंबर का जो है अगर आप बिहार ऑप्शन लगाए हैं तो आपका बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, हिमीकरण तापमान पर पानी के पाइप फट जाते हैं, ऐसा किसके कारण होता है? देखिए यहाँ पे जो है सब जो है इंग्लिश वर्ड दिया हुआ है, तो यहाँ पे जो है थोड़ा सा आपको दिक्कत होगा, ठीक है। तो इसका आंसर बताइए क्या होगा जो सात नंबर का। तो चलिए इसका अगर आप ए लगाए हैं तो आपका सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक्सपेंशन इसका आंसर था। अगला क्वेश्चन है आठ नंबर क्वेश्चन, जब सीधे ऊपर की ओर फेंका गया पत्थर शीर्ष पर पहुंचता है तो इसका, मान लिया जाए कि आप जो है सीधे ऊपर की ओर कोई वस्तु फेंके हैं या पत्थर फेंके हैं, तब जब वह शीर्ष पर पहुंचता है तब इसका क्या होता है? देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है, वेग एवं त्वरण शून्य होता है, वेग शून्य होता है तथा त्वरण लगभग 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर होता है, या फिर वेग लगभग 10 मीटर प्रति सेकंड होता है तथा त्वरण शून्य होता है। फिर अगला ऑप्शन जो है वेग लगभग 10 मीटर प्रति सेकंड होता है तथा त्वरण समान होता है, समान होता है। तो अगर इसका जो है आंसर यानी क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर आप जो है अगर बिहार लगाए हैं तो आपका सही है, यानी कि वेग जो है शून्य होता है तथा त्वरण लगभग 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, यानी कह सकते हैं 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, वही चीज़ है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि रेफ्रिजरेटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? बताइए अब जो है इसका आंसर क्या होगा। ऑस्मोसिस, केंद्रापसारण या फैलाव या बाष्पीकरण द्वारा। तो देखिए रेफ्रिजरेटर जैसे आप साधारण तौर पे जो है इसका एक क्वेश्चन और पढ़ते होंगे कि रेफ्रिजरेटर जो होता है उसका दरवाज़ा अगर खुला छोड़ देते हैं तो कमरे का ताप बढ़ जाता है, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर आप लगा चुके होंगे। अगर जो है 9 नंबर का जो है ऑप्शन अगर दिल्ली लगाए हैं तो आपका जो है आंसर बिल्कुल सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं और आखिरी पड़ाव पे हम पहुंच चुके हैं, यानी आखिरी क्वेश्चन के पास पहुंच चुके हैं। तो 10 नंबर क्वेश्चन जो है, ध्वनि तरंगे खाली जगह डॉट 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 में यात्रा नहीं कर सकती है। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। तो चलिए दोस्तों इसका आंसर जो है आप लगा चुके होंगे। तो अगर आप जो है इसका आंसर जो है सी लगाए हैं तो बिल्कुल सही है। आपको पता है कि ध्वनि के चलने के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, ठीक है। उसमें माध्यम जो है ठोस, द्रव, गैस होता है, ठीक है। सबसे अधिक जो है ध्वनि का, हम्म, चाल या फिर जो है, अ, वेग जो है किसमें होता है, सबसे अधिक जो है, अ, ध्वनि का वेग जो होता है ठोस में होता है। उसके बाद जो है द्रव में होता है, द्रव के बाद जो है गैस में होता है, ठीक है। ध्वनि जो है एक अनुदैर्ध्य तरंग का उदाहरण है, जबकि प्रकाश अनुप्रस्थ। तो ध्वनि ध्यान दीजिएगा, ध्वनि पूछता है तो बहुत सारे विद्यार्थियों को गलत हो जाता है कि ध्वनि अनुदैर्ध्य है या अनुप्रस्थ है। तो ध्यान दीजिएगा, ध से ध्वनि और ध से धैर्य, ठीक है, और प से प्रकाश और प से प्रस्थ। अनुदैर्ध्य, अनु दोनों में लगल है, एक में अनुदैर्ध्य है और एक में अनुप्रस्थ है। तो अनुदैर्ध्य, ध से ध्वनि और ध से धैर्य, और प से प्रकाश और प से प्रस्थ, है ना, अनुप्रस्थ है प्रकाश। तो चलिए दोस्तों, हमें उम्मीद है कि ये वीडियो जो है पसंद आया होगा। तो देखिए 10 क्वेश्चन का हमारा सीरीज जो है चल रहा है और इसमें जो है ज़रूर आप बताएं कि कितना 10 में क्वेश्चन आपका सही हुआ, ठीक है। इसलिए और कमेंट में ज़रूर बताएं, इसलिए कि आप लाइक और कमेंट करते हैं तो हमें भी अच्छा लगता है और हमारा हौसला बन-, अ, बढ़ जाता है कि हम जो है वीडियो ज़रूर दें, ठीक है। तो चलिए आज भर इतना ही, अ, आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।